नमस्कार मित्रों, art क्लास में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सभी पढ़ेंगे UP TGT PGT art revision notes प्राचीन भारतीय कला के प्रमुख केंद्रों के बारे में। इसमें दिया गया है जोगीमारा, अजंता, बाघ, बादामी, सित्तनवासल, सिगिरिया गुफाओं के बारे में। दोस्तों, बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पहला क्वेश्चन दिया गया है, एलिफेंटा गुफा की सीमाएँ किससे घिरी हुई हैं? ऑप्शन दिए गए हैं पहाड़ी, नदी, समुद्र, टापू। तो इसका ऑप्शन नंबर गा सही हो जाता है समुद्र। अगला प्रश्न दिया गया है, एलोरा की प्रसिद्धि का कारण है। ऑप्शन दिए गए हैं चित्रशैली है, धार्मिक विषय वस्तु है, कैलाश मंदिर है, नटराज की मूर्ति है। तो ऑप्शन नंबर गा सही होता है कैलाश मंदिर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है, बाघ के चित्र गुफा चित्रों पर किस शैली का प्रभाव है? ऑप्शन दिए गए हैं मुगल शैली, अजंता शैली, राजपूत शैली, अपभ्रंश शैली। तो इसका ऑप्शन नंबर खा सही हो जाता है अजंता शैली। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में दिया गया है, जोगी मारा का समय काल है। ऑप्शन दिए गए हैं तीन सौ ईस्वी पूर्व, दो सौ ईस्वी पूर्व, पाँच सौ ईस्वी पूर्व, तीन सौ ईस्वी। तो ऑप्शन नंबर का सही होता है तीन सौ ईस्वी पूर्व। अगला प्रश्न दिया गया है, भित्ति चित्रण की कला भारत में कहाँ से प्रारंभ हुई थी? इसमें ऑप्शन दिए गए हैं बौद्ध धर्म से जोगी मारा, वैदिक काल से अजंता से। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है जोगी मारा से। अगला प्रश्न दिया गया है, अजंता में कितनी जातक कथाओं का चित्रण हुआ है? तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर गा सही होता है पाँच सौ सैंतालीस। अगला प्रश्न दिया गया है, बादामी की गुफाएँ स्थित हैं। ऑप्शन दिए गए हैं बीजापुर जिले में, औरंगाबाद जिले में, होशंगाबाद जिले में, रीवा जिले में। तो ऑप्शन नंबर का सही होता है बीजापुर जिले में। अगला प्रश्न दिया गया है, सिगिरिया की कितनी गुफाओं में चित्र प्राप्त हैं? ऑप्शन दिए गए हैं दो, चार, छः, आठ। तो ऑप्शन नंबर का सही होता है दो। अगला प्रश्न दिया गया है, अजंता को यूनेस्को द्वारा कब विश्व विरासत धरोहर में शामिल किया गया है? इसका सन जानना है हमें। अठारह सौ तिरासी ईस्वी, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ नवासी। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। अगला प्रश्न दिया गया है, मुकुल चंद्र डे ने बाघ गुफा पर कब अपने लेख प्रकाशित किए? ऑप्शन दिए गए हैं उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर का सही होता है उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में। अगला प्रश्न दिया गया है, एलोरा में गुफाएं हैं, बौद्ध धर्म से संबंधित हैं, बौद्ध और जैन से संबंधित हैं, हिंदू और जैन से संबंधित हैं, या हिंदू बौद्ध जैन तीनों संबंधित हैं। तो एलोरा की गुफाएं हिंदू बौद्ध जैन तीनों धर्मों से संबंधित हैं। तो ऑप्शन नंबर घा सही होता है। अगला प्रश्न दिया गया है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो ऑप्शन दिए गए हैं अमोघ वर्ष हैं, कृष्ण प्रथम हैं, विक्रमादित्य हैं, दंत दुर्ग हैं। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है कृष्ण प्रथम। अगला प्रश्न दिया गया है, बाघ की गुफाएं किस जनपद में हैं? ऑप्शन दिए गए हैं रीवा जनपद, सतलाम, भोपाल, धार। तो ऑप्शन नंबर घा सही होता है धार जनपद, यानी बाघ की गुफाएं किस जनपद में हैं? धार जनपद में हैं। एलोरा प्रसिद्ध है चित्रों के लिए, मूर्ति के लिए, वस्त्र निर्माण के लिए, दृश्य के लिए। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है मूर्ति के लिए। अगला प्रश्न दिया गया है, कहाँ की मूर्ति कला में हिंदू कला के उत्तम उदाहरण सुरक्षित हैं? ऑप्शन दिए गए हैं अजंता, एलिफेंटा, सांची, एलोरा। तो इसका सही ऑप्शन होता है एलोरा। हिंदू मूर्तिकला के लिए उत्तम उदाहरण कहाँ सुरक्षित हैं? तो यह है एलोरा। अगला प्रश्न दिया गया, एलोरा की गुफाएं किस शासकों द्वारा बनवाई गई हैं? ऑप्शन दिए गए हैं राष्ट्रकूट, चंदेल, गुप्त, मौर्य। तो ऑप्शन नंबर का सही होता है राष्ट्रकूट। अगला प्रश्न दिया गया है 47 में, एलोरा के किस मंदिर को एलोरा की जान कहा जाता है? ऑप्शन दिए गए हैं शिव पार्वती, कैलाश मंदिर, लक्ष्मी मंदिर, विष्णु मंदिर। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है कैलाश मंदिर। अगला प्रश्न दिया गया है, ब्रह्मा विष्णु महेश की प्रसिद्ध त्रिमूर्ति कहाँ स्थित है? ऑप्शन दिए गए हैं अजंता, एलिफेंटा, एलोरा, कैलाश गुफा। तो इसका ऑप्शन नंबर खा सही होता है एलिफेंटा। अगला प्रश्न है 49 में दिया गया है, बाघ की गुफाएं स्थित हैं। ऑप्शन दिए गए हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो बाघ की गुफाएं मध्य प्रदेश में स्थित हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, बाघ के भित्ति चित्रों को बनाने में किस विधि का प्रयोग किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं बूनो तकनीकी, सेक्को तकनीकी, इटालियन ब्यूनो, ग्लू रंग चित्रण तकनीकी। तो इसका ऑप्शन नंबर घा सही होता है ग्लू रंग चित्रण तकनीकी। अगला प्रश्न दिया गया है, अजंता में कितनी गुफाएं हैं? ऑप्शन दिए गए हैं अट्ठाईस, उनतीस, तीस और इकतीस। तो ऑप्शन नंबर गा सही होता है तीस। अगला प्रश्न दिया गया है, मार विजय अजंता के किस गुफा में चित्रित है? ऑप्शन दिए गए हैं गुफा संख्या एक, गुफा संख्या नौ, गुफा संख्या ग्यारह, गुफा संख्या इक्कीस। तो इसका ऑप्शन नंबर का सही होता है गुफा संख्या एक। अगला प्रश्न दिया गया है, गायिकाएं चित्र बाघ के किस गुफा में चित्रित हैं? ऑप्शन दिए गए हैं गुफा संख्या आठ, गुफा संख्या चार, गुफा संख्या नौ, गुफा संख्या तीन। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है गुफा संख्या चार, यानी गायिकाओं का चित्रण किया गया है गुफा संख्या चार में। तो इसका ऑप्शन नंबर खा सही होता है गुफा संख्या चार। अगला प्रश्न दिया गया है, कुछ व्यक्ति पेड़ के नीचे विश्राम या वार्तालाप कर रहे हैं, यह जोगी मारा गुफा के किस खंड में है? ऑप्शन दिए गए हैं द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, प्रथम। तो ऑप्शन नंबर का सही होता है द्वितीय।
अगला प्रश्न दिया गया है, महात्मा बुद्ध का गृह त्याग अजंता की किस गुफा में चित्रित है? ऑप्शन नंबर पहली गुफा, सोलहवीं गुफा, नौवीं गुफा, सत्रहवीं गुफा। तो इसका ऑप्शन नंबर खा सही होता है सोलहवीं गुफा। महात्मा बुद्ध का गृह त्याग अजंता की सोलहवीं गुफा में है। ऑप्शन नंबर खा सही होता है। अगला प्रश्न दिया गया है, राहुल समर्पण अजंता की किस गुफा में है? ऑप्शन दिए गए हैं दसवीं गुफा, सोलहवीं गुफा, नौवीं गुफा, सत्रहवीं गुफा। तो इसका ऑप्शन नंबर घा सही होता है सत्रहवीं गुफा। अगला प्रश्न दिया गया, बुद्ध के जन्म के प्रतीक के रूप में दर्शाया गया है। ऑप्शन दिए गए हैं भैंसा, सफ़ेद हाथी, घोड़ा, स्तूप। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है सफ़ेद हाथी को बुद्ध के जन्म के प्रतीक के रूप में दर्शाया गया है। ऑप्शन नंबर खा सही, सफ़ेद हाथी। अगला प्रश्न दिया गया है, इनमें से कौन चैत्य गुफा है? ऑप्शन दिए गए हैं ग्यारह, बीस, उन्नीस, एक। तो ऑप्शन नंबर गा सही है, उन्नीसवीं गुफा चैत्य गुफा है। अगला प्रश्न दिया गया है, मणासन राजकुमारी किस गुफा में चित्रित है? ऑप्शन दिए गए हैं सोलहवीं गुफा, अठारहवीं गुफा, इक्कीसवीं गुफा, दो नंबर की गुफा। तो ऑप्शन नंबर का सही है, सोलहवीं गुफा में मणियासन राजकुमारी का चित्रण किया गया है। अगला प्रश्न दिया गया है, सहस्त्रबुद्ध अजंता के किस गुफा में चित्रित हैं? ऑप्शन दिए गए हैं नौ, दो, एक, छः। तो ऑप्शन नंबर खा सही होता है दो।
दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर अवश्य करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इस चैनल के माध्यम से आपको art की क्लास मिलती है और TGT PGT के रिवीजन नोट्स भी करवाए जा रहे हैं, तो इसलिए आप सभी लोग चैनल पर बने रहें और आने वाले वीडियो को अवश्य देखें। Thank you.